दोस्तों, उम्मीद है आपको outsourcing का कॉन्सेप्ट क्लियरली समझ आ गया होगा। Outsourcing है ना, कि जब आपका काम बढ़ जाए तो आप अपना काम बाहर कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पे आउटसोर्स करते हैं। सवाल ये पैदा होता है कि outsourcing क्यों और कब की जाए, वो कौन सा ऐसा पॉइंट ऑफ टाइम आता है आपके करियर में एज अ फ्रीलांसर कि आपको ज़रूरत पेश आती है, महसूस होती है कि आप outsourcing करें। देखें, एक एग्जांपल देखते हैं, वो एग्जांपल आपको बड़ा क्लियरली समझा जाएगी। जैसे आप ये वीडियो देख रहे हो एनिमेटेड, एक गिलास है, पानी भर रहा है, भरी जा रहा है, भरी जा रहा है, भरी जा रहा है, रुक जा भाई, रुक जा, रुक जा, और पानी ओवरफ्लो कर गया। ओवरफ्लो पानी क्या हुआ? हम्म, जाया। अगर ओवरफ्लो पानी जाया हुआ तो किस वजह से हुआ? दो मुमकिना वजूहात यहां पे नजर आ रही हैं। एक, पानी ज्यादा था, दूसरा गिलास छोटा था, तीसरी और तो कोई वजह है नहीं ना। अब इमेजिन कि ज़िया पानी, यानी कि जो ज़ाया हुआ हुआ पानी, वो आपका काम था, गिलास आप खुद थे, यानी कि आपकी इस्तिदात से ज़्यादा, आपके होल्डिंग कैपेसिटी से ज़्यादा काम आपको मिल गया, पानी की तरह ओवरफ्लो कर गया, क्योंकि आपके पास कोई फैसिलिटी नहीं थी कि आप ज़्यादा पानी को, ज़्यादा काम को कैसे होल्ड कर सकते। पैसा तो पैसा है ना, कहीं से भी आ सकता है काम की सूरत में, और अगर आप में एबिलिटी नहीं है कि आप उसको होल्ड कर सकें तो वो ओवरफ्लो हो जाएगा, यानी कि आप अपॉर्चुनिटी लूज कर देंगे, काम ज़ाया हो जाएगा। अब इमेजिन एक और सिनेरियो लेते हैं।
ये जो पानी भर गया है टॉप तक एक छोटे से गिलास में, इसके साथ मेरे पास एक जग है जिसमें आधा पानी भरा हुआ है। अगर मैं ये गिलास का पानी उठा के जग में डाल दूं, चला जा भाई, चला जा, चला जा, चला जा, या अभी भी जग में टॉप कैपेसिटी ऊपर वाले हिस्से में काफी जगह है, गिलास भी खाली हो गया और पानी भी ज़ाया नहीं हुआ। ये है वो कॉन्सेप्ट जब outsourcing की रिक्वायरमेंट, outsourcing की नीड आ पहुंचती है। ये पानी एक्स्ट्रा काम है, जब भरने लगे तब उस जग के बारे में सोचिए, पूल ऑफ रिसोर्सेस जो आपकी मदद कर सकें पैसे लेके और आपका काम कंप्लीट कर सकें, फिनिश कर सकें। दोनों ही पैसे कमाएंगे। जैसे इस जग में पानी की तरह सब इस पानी से मुस्तफ़ीद हो सकते हैं क्योंकि ये ज़ाया नहीं हुआ। अगर ये ज़ाया होता, ज़मीन पे गिर जाता, तो इंसान के तो काम नहीं आना था। बट चूंकि इसको स्टोर कर लिया गया, फैसिलिटी थी, कैपेसिटी थी और इंतज़ाम किया हुआ था, पानी ज़ाया होने से बच गया। इसी तरीके से अगर फैसिलिटी हो, इंतज़ाम हो, तो काम यानी कि एक्स्ट्रा काम outsource करने से अपॉर्चुनिटी लूज नहीं होती, पैसा लूज नहीं होता और ब्रांड इमेज मज़ीद बढ़ता जाएगा, क्योंकि काम तो आपको ही मिला था, प्रोफाइल तो आप ही की बढ़ी, फीडबैक भी अच्छी सी आप ही को मिली। अरे और आपको क्या चाहिए? So this is where it is important कि जब काम आपकी इस्तिताअत से, आपकी आ, आपकी एबिलिटी से ज़्यादा बढ़ जाए, दो ही हाथ होते हैं एक इंसान के, तो फिर ये दो हाथ, दो हाथ, दो हाथ, दो हाथ, अरे ये आठ हाथ कितना ज़्यादा काम कर सकते हैं। Your guess is as good as mine. तो outsourcing के बारे में तब सोचिए जब पहले वाले गिलास की तरह आपको लगे कि पानी ज़ाया होने वाला है।